Hey viewers, welcome back to my channel Stree world. मुझे बहुत सारे ऐसे कमेंट आते हैं जिसमें मेरी व्यूअर्स मेरे से पूछती हैं कि क्या दी हम YouTube channel क्रिएट कर सकते हैं और YouTube पर अपना Career बना सकते हैं या नहीं बना सकते, या फिर हमें केवल जॉब पर फोकस करना चाहिए। ऐसी बहुत सारी क्वेरीज मेरे पास आती हैं। तो आज मैं आपके इन सारे सवालों के जवाब दूंगी और साथ ही साथ आपको बताऊंगी कि अगर आप YouTube channel क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें आपको जाननी चाहिए, या फिर आपको YouTube channel क्रिएट करना चाहिए भी या नहीं चाहिए, या अपना पूरा फोकस जो है वो स्टडीज़ पर रखना चाहिए, या YouTube channel बनाने में कितना ज़्यादा टाइम आपका जो है वेस्ट होगा, या फिर कंटेंट क्रिएट करने में कितना ज़्यादा टाइम आपका चला जाएगा। तो इन सभी चीज़ों पर आज मैं आपसे बात करूंगी और आपको एक ही स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझाऊंगी कि YouTube channel क्या है और हमें इसे क्यों क्रिएट करना चाहिए या क्यों नहीं क्रिएट करना चाहिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप मेरे से पूछना चाहेंगे कि मैं एक HOUSEWIFE हूँ या एक स्ट्रगलिंग जॉब एस्पिरेंट हूँ तो मुझे YouTube channel क्रिएट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो मैं आपको कहूँगी कि हाँ, आपको करना चाहिए। क्योंकि अगर मैं HOUSEWIFE की बात करूँ तो उनकी लाइफ जो है वो शादी के बाद बहुत चेंज हो जाती है। उनका मैक्सिमम टाइम जो है वो किचन में ही बीत-, बीतता है। और स्पेशली अगर आपके पास कोई बच्चा है ना तो आपकी लाइफ आपके बच्चे के अराउंड ही घूमती रहेंगी। और मैं स्पेशली बहुत सारी ऐसी HOUSEWIFES को जानती भी हूँ जो शादी से पहले बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड थी, लाइफ में कुछ करना चाहती थी, लेकिन उनकी शादी हो जाती है तो फिर उसके बाद उनके अंदर वो मोटिवेशन नहीं रहता है और कहीं ना कहीं अपने ड्रीम को वो भूल जाती हैं। बहुत सारी HOUSEWIFES के साथ ऐसा भी होता है कि उनके परिवार वाले बहुत खुश होते हैं लेकिन वो खुश नहीं रह पाती। उनके अंदर कहीं ना कहीं जो बातें रहती हैं वो अपनी बातों को दूसरे के सामने नहीं रख पाती, हमेशा दूसरों के लिए जीना शुरू कर देती हैं, अपने लिए टाइम नहीं निकाल पाती। तो HOUSEWIFES की जनरली सिचुएशन ऐसे ही होती है इंडिया में अगर मैं बात करूँ तो। ऐसा नहीं है, बाकी, अ, बहुत सारे लोगों की सिचुएशन अलग भी होती है क्योंकि हमारे लाइफ की सिचुएशन वैरी भी करती है, सब कुछ जो है हर किसी पर लागू नहीं होता है। लेकिन अगर मैं मैक्सिमम HOUSEWIFES की बात करूं तो ऐसी कंडीशन देखने को मिलती हैं कि उनकी लाइफ जो है वो बोरिंग हो जाती है और एक टाइम के बाद उनको भी ऐसा फील होने लग जाता है कि काश उन्होंने अपने ड्रीम के लिए कुछ टाइम दिया होता, अपने सपनों को थोड़ा जिया होता। स्पेशली जब हम थर्टी के बाद थर्टी फाइव प्लस हो जाते हैं तब ये जो है पछतावे वाली फीलिंग हमारे अंदर आने लगती है और हम कहीं ना कहीं अपने लाइफ से थोड़ा उदास हो जाते हैं। तो इसीलिए मैं HOUSEWIFES को स्पेशली सजेस्ट करूंगी कि अगर आप अभी कुछ नहीं कर पा रही हैं, जॉब की भी तैयारी नहीं कर पा रही हैं क्योंकि आप अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा बिजी हैं, तो आप अपना एक YouTube channel क्रिएट कर सकती हैं। और यकीन मानिए YouTube channel क्रिएट करने से आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट भी पड़ेगा। और अगर मैं बात करूं स्ट्रगलिंग जॉब एस्पिरेंट की, तो बहुत सारे ऐसे जॉब एस्पिरेंट हैं जो तीन साल चार साल से तैयारी कर रहे हैं लेकिन उनको सक्सेस नहीं मिली अभी तक। और ये बहुत कॉमन बात है क्योंकि देखिए सीट्स जो है, अगर मैं केवीएस की ही बात करूँ तो सीट केवल छः हज़ार वैकेंसीज आई थी पीआरटी में, लेकिन अप्लाई करने वाले सेवन लाख लोग थे, तो पूरे सात लाख लोगों को तो वहाँ पर जॉब नहीं मिलेगी। तो बहुत सारे एस्पिरेंट्स होते हैं जो उदास हो जाते हैं और कभी-कभी डिप्रेशन में भी जाने लगते हैं क्योंकि उनके पास कोई इनकम का सोर्स नहीं होता, उनके पास ऐसे लोग नहीं होते जहाँ पर वो अपनी बात रख सके या फिर उनकी फीलिंग्स को कोई समझने वाला नहीं होता है। तो इसीलिए मैं उनको भी कहूँगी कि आप भी youtubechannel क्रिएट कर सकते हैं। इससे आपके भी लाइफ पर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। कहीं ना कहीं धीरे धीरे ही सही, लेकिन आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ना सीखेंगे। क्योंकि बहुत बार हमें ऐसा फील होता है कि जब हम जॉब की तैयारी करते हैं तो हमें लगता है कि हम एक जगह पर स्टिल हो गए हैं। अगर पीछे पलट कर देखते हैं तो लगता है कि छः साल बीत गए लेकिन अभी तक ग्रोथ नहीं हुआ है। छः साल पहले भी जब जॉब की तैयारी शुरू की थी तब भी ज़ीरो इनकम था, और जब तक आपकी जॉब नहीं लगती तब तक आपका इनकम भी ज़ीरो ही रहता है। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स के अंदर बहुत ज़्यादा निराशा होती है। तो अगर आपके पास कोई स्पेसिफिक स्किल है, आपको थोड़ा सा कंटेंट क्रिएट करने में इंटरेस्ट है, तो आप youtubechannel स्टार्ट करिए। धीरे धीरे ही सही, लेकिन आप कहीं ना कहीं ग्रोथ ज़रूर करिएगा। लाइफ में धीरे धीरे मूव ऑन करना सीखिएगा और थोड़ा आगे बढ़ पाइएगा। तो मैं हर स्ट्रगलिंग एस्पिरेंट को ये सजेशन देना चाहूँगी कि आप भी अपने लाइफ के अराउंड कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं और youtubechannel क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप एक HOUSEWIFE हैं या फिर आप एक स्ट्रगलिंग जॉब एस्पिरेंट हैं और youtubechannel स्टार्ट करने से आपका बहुत सारा टाइम जो है वो यूट्यूब में चला जाएगा और आप अपनी पढ़ाई पर या अपनी फैमिली पर फोकस नहीं कर पाएंगे, तो ऐसी कोई बात नहीं होती है। जैसे अगर मैं अपनी बात करूं तो जब मैं केवीएस की तैयारी कर रही थी तो मैं दिन भर अपना टाइम जो है वो सारा डिवोट करती थी पढ़ाई पे। और फिर आप, आप अगर मेरे चैनल को पहले से फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा या फिर आपने नोटिस किया होगा कि मेरे जो वीडियोस थे वो शाम में, रात में सात से आठ बजे के बीच में मैक्सिमम मैं अपलोड करती थी, क्योंकि जब मैं सुबह से पढ़ाई करते करते थक जाती थी तब मुझे लगता था कि चलो अब जो थोड़ा टाइम है मुझे थोड़ा इवनिंग वॉक लेना चाहिए या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स से बात करना चाहिए, तो उस टाइम को मैं वहाँ पर कट कर देती थी और उस, उसकी जगह पर मैं अपना टाइम जो है वो यूट्यूब को देती थी। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि आप एक हाफ में पढ़ाई कर सकते हैं और दो तीन घंटे का टाइम अगर आप यूट्यूब पर देते हैं तो वो सफिशिएंट होगा। और जैसे जैसे आपको इसकी आदत पड़ जाएगी तो धीरे धीरे ये प्रोसेस आपके लिए ईजी होता चला जाएगा और फिर धीरे धीरे आपका टाइम जो है वो कम कंज्यूम होने लग जाएगा। और आप इसके अगर हैबिचुअल हो जाएंगे तो यूट्यूब आपके लिए एकदम आसान हो जाएगा, बिल्कुल एक गेम की तरह। तो मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप जॉब एस्पिरेंट है या HOUSEWIFE है, आपको दिन भर का पूरा काम करना होता है, तो आप पूरा दिन जो है अपने फैमिली को ही टाइम दीजिए, अपने पढ़ाई को ही टाइम दीजिए, लेकिन शाम में एक दो घंटे का टाइम स्टार्टिंग में अगर आप यूट्यूब को डिवोट करते हैं तो मुझे लगता है कि वो आपके लिए इनफ होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपको ये लगता है कि youtubechannel बनाने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, तो फ़ायदा बहुत है, क्योंकि जब आप बाहर के लोगों से कनेक्ट करते हैं, यकीन मानिए कि बाहर दुनिया में बहुत लोग पॉजिटिव हैं। अगर मैं अपनी वीडियोस की बात करूं तो मेरे वीडियोस पर 99.99% जो हैं कमेंट वो पॉजिटिव आते हैं। तो सोचिए कि जब आप इतने सारे पॉजिटिव लोगों से कनेक्ट होते हैं तो आपकी वाइब्रेशन जो है, आपकी फ्रीक्वेंसी हाई हो जाती है और आपके अंदर एक और मोटिवेशन आता है कि नहीं, जब इतने सारे लोग मुझे देख रहे हैं और इतने प्यारे प्यारे कमेंट कर रहे हैं, इतना अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं, तो आपके अंदर मोटिवेशन आएगा और अच्छा परफॉर्म करने की, और धीरे धीरे आप और अच्छा परफॉर्म करते जाइएगा। तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट यूट्यूब का मेरे लाइफ में पड़ा है।
और मैं सच में चाहती हूँ कि आपकी लाइफ में भी इतना पॉजिटिव इम्पैक्ट आए। तो इसलिए मैं आपको कहूँगी कि अगर आप शुरुआत में एक दो घंटे भी यूट्यूब को दे रहे हैं तो वो बहुत है आपके लिए, और धीरे धीरे जैसे जैसे आप सीखते जाइएगा चीज़ें आपके लिए आसान होती जाएंगी और फिर आपके लिए यूट्यूब जो है एक गेम की तरह हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट Tips देती हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप कोई अपना youtubechannel क्रिएट करना चाहते हैं तो। तो सबसे पहली टिप मैं आपको ये देना चाहूँगी कि अगर आप एक जॉब एस्पिरेंट हैं या आप एक HOUSEWIFE हैं और जॉब की भी तैयारी कर रही हैं तो आपको अपना फोकस जो है अपनी पढ़ाई से नहीं हटाना है। आपको ऐसा नहीं होना है कि आप एक कैमरा ख़रीद लें या फिर एक फ़ोन ख़रीद लें और दिन भर व्लॉगिंग ही करें, क्योंकि यूट्यूब जो है इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। ज़रूरी नहीं है कि आपका चैनल जो है वो हिट हो जाए और ये भी ज़रूरी नहीं कि आपका चैनल फेल हो जाए। यूट्यूब के एल्गोरिदम को आज तक कोई समझ नहीं पाया है, तो इसीलिए मैं आपको कहूँगी कि अगर आप एक जॉब एस्पिरेंट हैं तो मेन फोकस आप अपना पढ़ाई पर रखिए और थोड़ा टाइम जो है यूट्यूब को दे दीजिए। तो ये सबसे पहली बात हुई। मैं बात करूँगी दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो कि अगर आप एक youtubechannel क्रिएट कर रहे हैं तो आपके दिमाग में होनी चाहिए। अगर आप ये सोचकर क्रिएट करें अपना चैनल कि चैनल क्रिएट करने के बाद आपका बहुत अच्छा इनकम जनरेट होने लग जाएगा, तो फिर आप चैनल क्रिएट मत कीजिए, क्योंकि यहाँ पर कोई फिक्स अमाउंट नहीं होता है कि आपको इतने अमाउंट की सैलरी मिलेगी, या फिर इसमें कोई फिक्स टाइम भी नहीं होता है कि इतने टाइम के बाद आपकी सैलरी जनरेट होने लग जाएगी। हो सकता है कि किसी youtubechannel की सैलरी जो है वो दो महीने में भी जनरेट हो जाए और किसी चैनल की सैलरी जो है वो दो साल में भी जनरेट नहीं होती है। तो यहाँ पर लक बहुत ज़्यादा मैटर करता है। लेकिन हाँ, अगर आपको व्लॉगिंग करना पसंद है, आपको लोगों के साथ कनेक्ट होना पसंद है, आप, आप अपने थॉट्स और आइडियाज़ सबके साथ शेयर करना चाहते हैं, आपके अंदर कोई यूनिकनेस है, या फिर आपको लोगों की पॉजिटिविटी पसंद है, एनवायरनमेंट में पॉजिटिविटी फैलाना पसंद है, लोगों को मोटिवेट करना पसंद है, अगर आपके अंदर ऐसी बातें हैं तो आप चैनल अपना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि हमेशा इनकम ही इम्पॉर्टेंट नहीं होता है। बहुत बार ऐसा भी होता है कि जब हम youtubechannel क्रिएट करते हैं और देखते हैं कि हमारी वजह से लोगों की लाइफ में थोड़ी पॉजिटिविटी ऐड हो रही है, तो आपके अंदर जो वो फीलिंग होगी वो इनकम से बहुत बड़ी होती है और उसके बाद आपके अंदर मोटिवेशन खुद आने लगेगा कि आपको और ऐसे कंटेंट क्रिएट करने चाहिए, चाहिए। तो इसीलिए it's not about the income only. अगर आपके अंदर एक इंटरेस्ट है कि आप लोगों के लाइफ से जुड़ना चाहते हैं, उनके लाइफ को इम्पैक्ट करना चाहते हैं, उनको थोड़ा पॉजिटिव बनाना चाहते हैं, तो फिर आप youtubechannel क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं देती हूँ आपको तीसरी टिप जो कि अगर आप youtubechannel क्रिएट कर रहे हैं तो आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि आप अपने अंदर के स्किल को पहचानिए। जैसे सबके अंदर कोई ना कोई स्किल होता है, कोई कुकिंग में अच्छा होता है, किसी को कॉमेडी करनी आती है, कोई अच्छे जोक्स मार सकता है, या फिर कोई पेंटिंग बहुत अच्छी कर सकता है, किसी के अंदर मोटिवेशनल कंटेंट ज़्यादा होता है, उसको लगता है कि वो दूसरों को इंस्पायर कर सकता है अपने काम से, कोई मोटिवेशनल वीडियो बना सकता है। तो आप अपने पहले स्किल को पहचान लीजिए और स्किल को पहचानने के बाद आप उसी तरह का चैनल जो है वो क्रिएट कीजिए। आप देखे होंगे कि बहुत सारे कुकिंग चैनल भी होते हैं यूट्यूब पर जो बहुत ज़्यादा ग्रो कर गए हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास एक स्किल थी कुकिंग, और उन्होंने अपनी स्किल को बहुत अच्छे से मास्टर किया था। तो अगर आपके पास भी ऐसी कोई स्किल है तो बहुत अच्छा है। अगर आपके पास कोई स्किल नहीं है तो फिर आप डेली व्लॉगिंग भी दिखा सकते हैं कि कैसे एक STUDENT की लाइफ होती है, कैसे एक HOUSEWIFE की लाइफ होती है, क्योंकि व्लॉगिंग करना भी एक स्किल है, सब लोग व्लॉगर नहीं बन सकता है और सबके अंदर ये कैपेबिलिटी नहीं होती है कि अपने लाइफ के अराउंड वो कंटेंट क्रिएट कर सकें। तो लेकिन अगर आपको लगता है कि आप ऐसा कर सकते हैं, आप इसमें माहिर है या आपके लिए बहुत ईजी है, तो आप स्टडी व्लॉग या फिर डेली व्लॉग या फिर मोटिवेशनल चैनल, किसी भी तरह का चैनल क्रिएट कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप चैनल क्रिएट कर लेते हैं तो आपको कंटेंट बहुत अच्छा रखना है। आपका कंटेंट जो है वो क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि व्यूअर्स को देखने के बाद लगे कि मैंने क्या ही देख लिया, इस मेरा टाइम वेस्ट हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके कंटेंट में थोड़ा मोटिवेशन होना चाहिए, थोड़ी पॉजिटिविटी होनी चाहिए, ताकि लोग भी जो है आपसे कनेक्ट कर सके, आपकी पॉजिटिविटी से इम्पैक्ट हो सके। तो ये थी कंटेंट की बात। तो अब ओवरऑल अगर मैं इसको एक लाइन में कहूँ तो एक लाइन में आपको यही कहूँगी कि आपको अपना कंटेंट जो है वो सॉलिड रखना है, बहुत बढ़िया रखना है, ताकि लोग आपकी वीडियो से इंस्पायर हो सके। चौथी इंपॉर्टेंट बात ये है कि अगर आप YouTube वीडियो अपना बनाते हैं और उस पर जो आप थंबनेल लगाते हैं वो आपका मिसलीडिंग नहीं होना चाहिए। थंबनेल कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि थंबनेल में कुछ और लिखा हो, लेकिन अगर आपके व्यूअर्स या आपके सब्सक्राइबर्स आपकी वीडियो को क्लिक करें तो उसके अंदर कुछ और आए। क्योंकि मैं YouTube पर बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखती हूँ जिसमें थंबनेल जो है वो बहुत ज़्यादा मिसलीडिंग होता है और उसके बाद फिर जब वीडियो को क्लिक करते हैं तो वीडियो के अंदर कुछ मिलता ही नहीं है। तो अगर आप ऐसे लोगों को मिसलीड करेंगे तो फिर आपका चैनल कुछ ही दिन चल पाएगा। उसके बाद जब लोगों को पता चल जाएगा ना एक बार कि इसके चैनल में कुछ ऐसा रहता नहीं है, केवल ऐसे ही थंबनेल डाल देता है या डाल देती है, तो फिर आपका चैनल जो है वो ग्रो करना बंद हो जाएगा, धीरे धीरे कम ग्रो करने लग जाएगा। तो इसीलिए मैं आपको कहूँगी कि भले आपके व्यूज़ जो है कम जाए, उससे कोई मैटर नहीं करता। आपका जो थंबनेल है ना वो एकदम सही होना चाहिए, जो आपने वीडियो में कहा है वही आपके थंबनेल में होना चाहिए। आपको व्यूज़ से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि हम कोई मिसलीडिंग थंबनेल डालते हैं तो हमारे व्यूज़ बहुत ज़्यादा अप हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा चले जाते हैं व्यूज़। तो आपको उस पर फोकस नहीं करना है। व्यूज़ पर अगर आप फोकस करेंगे तो कुछ दिनों की बात है ये, उसके बाद चैनल आपका ग्रो करना बंद कर जाएगा। तो इसीलिए आप थंबनेल में वही लगाइए जो आपने सच में वीडियो में जिसके बारे में बताया है, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सच सच में मैं आपको एक और बात बता दूं कि हमें ऐसे लोगों को मिसलीड भी नहीं करना चाहिए सिर्फ थोड़े से व्यूज़ के लिए। तो इसीलिए मैं आपको यही कहूँगी कि आप थंबनेल वही बनाइए जो आप वीडियो में दिखाते हैं। और पांचवी सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि आपकी जो वीडियोस हैं उससे पॉजिटिविटी स्प्रेड होना चाहिए। देखिए, दुनिया में बहुत सारे नेगेटिव लोग हैं और बहुत सारी नेगेटिविटी भी है, हमें कोई ज़रूरत नहीं है और अपने वीडियोस के थ्रू नेगेटिविटी फैलाने की, क्योंकि अगर आप कोई भी वीडियो पोस्ट करते हैं तो बहुत से लोग उसको देखते हैं। तो ऐसी वीडियोस पोस्ट करिए जिससे कि उनकी लाइफ में भी पॉजिटिविटी आए, उनको भी थोड़ी खुशियाँ मिले। क्योंकि एट दी एंड अगर हम पूरा दिन एक बिताते हैं तो एट दी एंड यही मैटर करता है कि हम पूरे दिन में कितने ज़्यादा पॉजिटिव रहें। तो अपने व्लॉग्स को या फिर अपने चैनल को ऐसा रखिए जिससे कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी एनवायरनमेंट में फैल सके।
और एक और बात मैं एंड में कहना चाहूँगी कि अगर आप HouseWIFE हैं, आप STUDENT हैं, आप जो भी हैं, आप अपना youtubechannel ज़रूर क्रिएट कीजिए, क्योंकि ये एक सोशल प्लेटफॉर्म है, सबके लिए फ्री है और बहुत से लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, तो फिर हम क्यों नहीं यूज़ करें। ये जो, जो चीज़ सबके लिए फ्री होती है ना, उसका थोड़ा फ़ायदा उठाने में सीखना चाहिए। तो हम भी अपने अराउंड कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं और यूट्यूब पर आ सकते हैं। और एक एंड में मैं आपको सबसे अच्छी सजेशन ये देना चाहूँगी कि अगर आप अपना चैनल क्रिएट करते हैं तो स्टार्टिंग में आपको व्यूज़ बहुत कम मिलेंगे। जैसे अगर मैं अपने चैनल की बात करूँ तो मेरे चैनल में स्टार्टिंग में पचास सौ इतने ही व्यूज़ आते थे, लेकिन तब भी मैं खुश रहती थी क्योंकि मेरे मन में ये रहता था कि मेरे व्लॉग को जितने भी पचास या सौ लोगों ने देखा होगा उनके लाइफ में कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी ऐड हुई होगी, क्योंकि मैं अपने व्लॉग्स को हमेशा ऐसा रखती थी कि मैं उसमें थोड़ा मोटिवेशन ऐड कर सकूँ, तो फिर लोगों के कमेंट भी बहुत पॉजिटिव आते थे। ऐसा नहीं है कि नेगेटिव कमेंट्स नहीं आते हैं, अगर आप मेरे वीडियोस में देखेंगे तो 99.99% तो पॉजिटिव ही कमेंट होते हैं, लेकिन 0.1% अगर कोई नेगेटिव कमेंट कर भी देता है तो हमें वैसे नेगेटिव लोगों पर फोकस नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको यही कहूँगी कि नेगेटिविटी से थोड़ा दूर रहिएगा और व्लॉग्स पर अगर आपके कम भी व्यूज़ आएँ तो आपको डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। आप मेहनत कीजिए, धीरे-धीरे आपके व्लॉग्स पर भी बहुत ज़्यादा व्यूज़ आने लग जाएंगे। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। यूट्यूब से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी मैंने आपको बता दी हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव व्लॉग्स के साथ आपसे मिलती रहूंगी, आपका हौसला बढ़ाती रहूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।